तो नमस्कार दोस्तों, आज की क्लास में हम जो नया टॉपिक स्टार्ट करने वाले हैं वो है Conic Section, मतलब कि शंकु-परिच्छेद। इस चैप्टर से कुल मिला के चार प्रश्न पूछे गए हैं 2023 के एग्जाम में, और 2019 का जो एग्जाम था उसमें पांच प्रश्न पूछे गए थे। तो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है और इसको हम डिटेल में देखेंगे। अगर देखा जाए इसका जो सिलेबस जारी किया गया है उसमें ये सारी चीजें हैं, बहुत सारी चीजें लिखी हुई है, मैं आपको शॉर्ट में बता देता हूं। जो कोन होता है उसके डिफरेंट सेक्शंस होते हैं, मतलब जो शंकु होता है उसके अलग-अलग परिच्छेद होते हैं और उन्हीं के हिसाब से अलग-अलग टाइप के शेप्स बनते हैं, जैसे कि सर्कल मतलब कि वृत्त, इसके अलावा इलिप्स बनता है जिसे दीर्घवृत्त कहा जाता है, पैराबोला बनता है जिसे परवलय, और हाइपर पैराबोला बनता है जिसे अति परवलय कहा जाता है। तो कुल मिला के चार तरह के सेक्शंस बनते हैं कोन से, और उन्हीं पे आधारित है ये पूरा टॉपिक Conic Section. तो चलिए पूरे डिटेल में जानते हैं और उसके बाद फिर कुछ क्वेश्चन सॉल्व करेंगे हम इस पे बेस्ड, और साथ ही साथ पिछले सालों में आए हुए प्रश्नों को भी सॉल्व करेंगे। ठीक है, तो आज की इस क्लास में हम Conic Section में एक ही सेक्शन देखने वाले हैं, वो है सर्कल्स। तो पहले कोन कैसे जनरेट होता है वो देखते हैं। ये वाली जो आपको लाइन दिख रही है, खड़ी रेखा जो दिख रही है, ये वर्टिकल लाइन जो है, ये इसे कहा जाता है एक्सिस, मतलब कि अक्ष। और ये जो ऑरेंज कलर की आपको जो लाइन दिख रही है इसे कहा जाता है जनरेटर, मतलब कि जनक। यदि इन दोनों के बीच में बनने वाले एंगल, कोण का जो मान है वो अल्फा है, और ये जो ऑरेंज वाली लाइन है वो इस अक्ष के अलोंग रिवॉल्व कर रही है, इस एक्सिस के अलोंग अगर वो घूम रही है, तो जब ये वाली रेखा घूमेगी तो घूमने के कारण इस तरह का एक शेप बनेगा। समझ में आ रहा है? तो ये जो शेप बन रहा है ये क्या बन रहा है, कोन बन रहा है, मतलब कि अगर हिंदी में बोला जाए तो शंकु बन रहा है, ऊपर की तरफ एक और नीचे की तरफ एक, जिसे अपर नैप और लोअर नैप, मतलब कि अपर शंकु, ऊपरी शंकु और निचला शंकु कहा जाएगा। तो ये जो लाइन रिवॉल्व करती है उसे जनरेटर या फिर जनक कहा जाता है। और जिस बिंदु पे ये दोनों रेखाएं एक दूसरे को प्रतिच्छेद करती हैं, इंटरसेक्ट करती हैं, उसे वर्टेक्स कहा जाता है, वी। क्लियर ये चीज? तो अपर नैप लोअर नैप कैसे बनता है ये चीजें हमने देख लिया, या फिर शंकु का निर्माण कैसे होता है ये हमने देख लिया। चलिए आगे बढ़ते हैं। यदि हम किसी कोन को, मतलब कि शंकु को, एक प्लेन से, एक समतल से कट करते हैं तो उस स्थिति में जो इनका इंटरसेक्शन होता है, मतलब ये वाला जो पार्ट आपको दिख रहा है ना, जहां पर वो उसको कट किया, उस पार्ट को, उस एरिया को बोला जाता है सेक्शन, कोन का सेक्शन। और यदि जिस जिस प्लेन से हम कट कर रहे हैं, यदि वो प्लेन और ये ये एक्सिस मतलब कि अक्ष बीटा का एंगल बना रहा है और यदि बीटा का मान 90 डिग्री है तो उस स्थिति में ये जो सेक्शन मिलेगा वो एक सर्कल बनेगा। मतलब आप खुद ही एक एग्जांपल लीजिए, यदि आपके पास एक कोन है, आप उसको इस तरीके से कट कर रहे हैं तो जो सेक्शन आपको मिलेगा उस स्थिति में वो क्या बनेगा, एक सर्कल बनेगा। कब? जब बीटा का मान 90 डिग्री है तब। अब यदि बीटा का मान 90 डिग्री से छोटा है और अल्फा से बड़ा है तो उस स्थिति में आपको एक दीर्घवृत्त मिलेगा, मतलब कि इलिप्स मिलेगा। तो देखो यहां पर अगर मैं इसका शेप बनाना चाहूं तो इस स्थिति में वो सेक्शन ऐसा होगा और दूसरी स्थिति में वो जो सेक्शन है वो कुछ इस तरीके से दिखेगा। इलिप्स के इलिप्स बोलते हैं या फिर दीर्घवृत्त कहा जाता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब यदि अल्फा और बीटा का मान बराबर हो जाए तो उस स्थिति में क्या होगा? तो उस स्थिति में जो इनका सेक्शन है वो कुछ इस तरीके से बनेगा और इस शेप को बोला जाता है पैराबोला, मतलब कि परवलय। क्लियर है ये चीज? ओके ओके, ठीक है। ये चैप्टर अगर टफ लगता है तो ध्यान से सुनना, पूरी डिटेल में आपको सारे प्रश्न समझ में आ जाएंगे मेरे ख्याल से और खुद ही कॉन्फिडेंस बढ़ जाएगा। ठीक है, तो ये ये वाले सेक्शन को बोला जाता है परवलय, मतलब कि पैराबोला। कब? जब बीटा का मान अल्फा के बराबर हो। और यदि बीटा का मान अल्फा से छोटा है और जीरो डिग्री से बड़ा है तो उस स्थिति में ये जो प्लेन है, मतलब कि समतल है, वो अपर और लोअर दोनों नैप को कट करेगा। तो ऐसा जो शेप बनेगा इस शेप को बोलते हैं हाइपरबोला, मतलब कि अतिपरवलय। तो कुल मिला के चार तरह के Conic Section होते हैं। सबसे पहला जो हमने देखा वो कौन सा है? सर्कल, मतलब कि वृत्त। दूसरा कौन सा है? इलिप्स, मतलब कि दीर्घवृत्त। और तीसरा कौन सा है? पैराबोला, मतलब कि परवलय। और चौथा कौन सा है? हाइपरबोला, मतलब कि अति परवलय। ठीक है, तो चारों से प्रश्न बराबर बराबर पूछे जा सकते हैं। चलिए अब सबसे पहले सेक्शन मतलब कि सर्कल्स की यहां पर बात करते हैं। तो सर्कल मतलब कि वृत्त, इसको पहले किस तरीके से परिभाषित किया जाता है वो देखते हैं। तो सर्कल जो होता है वो दरअसल एक पॉइंट का सेट होता है जो कि एक फिक्स्ड पॉइंट से इक्वल डिस्टेंस पे होते हैं।
अगर हिंदी में बोला जाए तो यह उन सारे बिंदुओं का समुच्चय होता है जो कि एक निश्चित बिंदु से निश्चित दूरी पे होते हैं। तो इन पूरे बिंदुओं के समुच्चय को या फिर सेट को ही सर्कल बोला जाएगा। अब वो जो निश्चित बिंदु है या फिक्स्ड पॉइंट है उसे क्या कहा जाता है? सेंटर। और वो जो निश्चित दूरी है, जो डिस्टेंस है, उसे क्या कहा जाता है? रेडियस। तो ये डेफिनेशन, ये परिभाषा आपको यहां पर दिख रही है। ये उन सारे बिंदुओं का सेट है, कलेक्शन है, जो कि एक निश्चित बिंदु से बराबर दूरी पे है, इक्वल दूरी पे है। ठीक है, अब यहां सर्कल की इक्वेशन हमको समझनी है। तो सर्कल की इक्वेशन समझने के लिए दो चीजें देखो। पहला तो सेंटर के बारे में। तो सेंटर सर्कल का जहां पर भी है एक प्लेन में, उसके कोऑर्डिनेट को दर्शाया जाता है h कॉमा के से, समझ गए। और सर्कल के रेडियस को शो किया जाता है r से। और सर्कल में जितने भी पॉइंट है, कितने पॉइंट है, इनफाइनाइट पॉइंट्स है, तो हर एक पॉइंट के कोऑर्डिनेट को शो किया जाता है x कॉमा वाई से। यहाँ x और y वेरिएबल्स हैं। ठीक है, अब यदि मैं इन तीनों के बीच में इक्वेशन बनाने की कोशिश करूं, किन तीनों के बीच में बोल रहा हूं मैं, मैं बात कर रहा हूं, मैं बात कर रहा हूं यहां पर h, x, y और k के बीच में और r के बीच में, मतलब h comma k, x comma y और r के बीच में, इन तीनों के बीच। तो देखो यहां पर यदि इन दोनों बीच बिंदुओं के बीच की दूरी मुझे ज्ञात करनी है, मतलब डिस्टेंस निकालना है, तो वो डिस्टेंस फॉर्मूला लगेगा, दूरी सूत्र लगेगा। और डिस्टेंस फॉर्मूला क्या होता है? D is equal to root over x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर, यही है डिस्टेंस फॉर्मूला। अब ये जो डिस्टेंस है, ये जो दूरी है, ये दी हुई है, वो कितनी है? आर। तो r is equal to root over x two minus x one. तो यदि x2 को मैं x मान लूं और x1 को h मान लूं, तो ये क्या हो जाएगा? x माइनस एच का whole square plus y minus k का होल स्क्वायर। समझ में आया ये चीज? ये हो गया फॉर्मूला। अब इसकी अगर स्क्वायरिंग कर दूंगा दोनों तरफ, तो यहां पर क्या हो जाएगा? r का स्क्वायर, तो ये हो गया r square is equal to x minus h का whole square plus y minus k का होल स्क्वायर। और इसी को बोला जाता है इक्वेशन ऑफ सर्कल। तो देखो सर्कल का इक्वेशन मतलब कि सर्कल का समीकरण किस तरीके से बना, वो यहां पर मैंने बताया है। समझ में आया? बड़ी सिंपल सी चीज है। कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री का डिस्टेंस फॉर्मूला मतलब कि दूरी सूत्र यहां पर लगा है।
अब नीचे एक और इक्वेशन आपको दिख रही है, ये भी सर्कल की इक्वेशन है। यदि मैं इसे और सिंप्लीफाई कर दूं, कैसे सिंप्लीफाई करूं, यहां पर a माइनस बी का होल स्क्वायर वाला फॉर्मूला लगा दूं तो ये क्या बन जाएगा, a square plus b square minus two a b, ऐसा ही बनेगा। वहीं यहां पर ये वाला टर्म क्या हो जाएगा, a square plus b square minus two a b, और ये आर स्क्वायर को यदि मैं इधर भेज दूं तो क्या हो जाएगा, minus r square is equal to zero. समझ में आया? और यदि हम इसे फिर से ठीक से जमा दे थोड़ा, पहले इन दोनों को लिख के, तो ये क्या हो जाएगा, x square plus y square, फिर आ जाएगा minus two h x minus two k y plus h square plus k square minus r square is equal to zero. तो ये बन गया दूसरा फॉर्मूला। किसका फॉर्मूला, किसका इक्वेशन, ये बना सर्कल का दूसरा इक्वेशन। तो ये दोनों इक्वेशन समय समय पे यूज होते हैं डिपेंडिंग ऑन आपको क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है। समझ गए? अब इन इक्वेशनों का यूज किस तरह से करना है वो मैं आपको एक दो एग्जाम्पल से बताता हूं, ठीक है। तो उदाहरण के लिए हम एक सिंपल सा एग्जाम्पल लेते हैं, एग्जाम्पल वन, और इसमें मैं आपसे पूछता हूं कि एक वृत्त का समीकरण बताइए, मतलब कि एक सर्कल की इक्वेशन बताइए जिसका रेडियस मतलब जिसकी त्रिज्या का मान फाइव है और जिसके सेंटर का कोऑर्डिनेट मतलब जिसके केंद्र के जो निर्देशांक हैं वो है थ्री कॉमा माइनस फोर। तो ये सेंटर के कोऑर्डिनेट, केंद्र के निर्देशांक मिल गए और ये रेडियस मतलब कि त्रिज्या मिल गई। तो आपको वृत्त का समीकरण यानी कि सर्कल की इक्वेशन निकालनी है। तो सर्कल की इक्वेशन निकालने का फॉर्मूला है x माइनस एच का whole square plus y minus k का whole square is equal to r square. Standard form है। तो यहाँ h और k का मान रख दो, ये हो गया h और ये हो गया k, तो ये कितना हो जाएगा x माइनस थ्री का whole square plus y minus k, k का मान यहां पर देखो माइनस फोर है तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस फोर का whole square is equal to r. तो r का मान भी आपको दिया हुआ है, r का मान कितना दिया हुआ है फाइव, तो ये क्या हो जाएगा फाइव स्क्वायर। ये हो जाएगी इस सर्कल की इक्वेशन। और अगर चाहें तो इसमें a माइनस बी का होल स्क्वायर, यहाँ a प्लस बी का होल स्क्वायर लगा के और सिंप्लीफाई करेंगे, जिससे आपको उसका एक्सपांशन मिल जाएगा। समझ गए ये चीज? अब मैं आपको एक दूसरा एग्जाम्पल देता हूं, बड़ा सिंपल सा। मान लिया जाए यदि आपको एक सर्कल का यदि आपको एक सर्कल का इक्वेशन दिया हुआ है और आपको बोलता है कि उसके सेंटर के कोऑर्डिनेट क्या है वो बताओ और उसके निर्देशांक बताओ, ठीक है। एग्जाम्पल के लिए मान लो आपको एक इक्वेशन दे दी x square plus y square minus two x minus four y plus यहाँ पर क्या ले लें इसको, एक कोई भी number four plus six twenty minus three ले लेते हैं is equal to zero, plus three ले लेते हैं इज इक्वल टू जीरो। मान लेते हैं ये आपको इक्वेशन दे दी गई और आपको बोला जाता है कि बताइए इस सर्कल का सेंटर क्या होगा, सेंटर का कोऑर्डिनेट क्या होगा और इसका रेडियस क्या होगा। तो पहले तो ये कि आप किसी भी इक्वेशन को देख के कैसे पहचानोगे कि वो सर्कल की इक्वेशन है, तो उसके लिए एक रूल समझ लो, हमेशा एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर का कोफिशिएंट वन होना चाहिए। कोफिशिएंट मतलब कि गुणांक वन होना चाहिए। यदि वो वन नहीं है तो सेम होना चाहिए। जैसे यहाँ पर भी टू आ रहा है और यहाँ पर भी टू आ रहा है, तो टू को हम कॉमन निकाल के काट के उसको वन बना सकते हैं, समझ गए ना। तो ऐसे इस तरह से अगर आपको इक्वेशन दी हुई है और आपको पहचानना है कि वो सर्कल की ही है या फिर इलिप्स की है या फिर हाइपरबोला की है, तो पहचानने का तरीका है इनके गुणांक सेम होने चाहिए, कोफिशिएंट सेम होने चाहिए। सेम होने से वो वन हो जाएंगे, इस तरीके से अरेंज हो जाएंगे। समझ गए ये चीज? चलिए ठीक है, अब ये हो गया, हमें इक्वेशन दे दी, सेंटर का कोऑर्डिनेट और रेडियस निकालना है। तो स्टैंडर्ड फॉर्म क्या है सर्कल की इक्वेशन का, तो उसको लिख देता हूं। स्टैंडर्ड फॉर्म है एक्स स्क्वायर, दूसरा वाला स्टैंडर्ड फॉर्म बता रहा हूं ना, देखो दो यहां लिखा है, एक तो ये वाला जिसको हमने देख लिया, अब दूसरा ये वाला फॉर्म लिख रहा हूं मैं, X square plus Y square minus two h x minus two k y plus r square plus plus h square plus k square minus r square is equal to zero. तो ये दूसरा वाला स्टैंडर्ड फॉर्म है। तो हम सबसे पहले इसको स्टैंडर्ड फॉर्म से कंपेयर करेंगे। तो यहां पर x के कोफिशिएंट को यदि कंपेयर करें तो माइनस टू एच का मान किसके बराबर होगा, माइनस टू के, जिससे कि h का मान कितना आ जाएगा, वन। उसी तरीके से जब हम इन दोनों को कंपेयर करेंगे तो माइनस टू के का मान किसके बराबर होगा, माइनस फोर के, जिससे k का मान क्या आ जाएगा, टू। तो h और k दोनों के मान मिल गए, दोनों की वैल्यूज मिल गई, मतलब हमको सेंटर का कोऑर्डिनेट पता चल गया, जो कि क्या है, वन कॉमा टू सेंटर का कोऑर्डिनेट। अब बात करते हैं रेडियस कैसे निकालें। तो रेडियस निकालने के लिए ये जो पूरी टर्म है जिसमें ना ही x है ना ही y है, मतलब कि कांस्टेंट है, उसे हम इक्वेट करेंगे इस नंबर से, मतलब कि थ्री से। तो जब हम इन दोनों को इक्वेट करेंगे तो h square plus k square minus r square is equal to हो गया जीरो। यहाँ h और k का मान डाल दे, सॉरी जीरो नहीं, यहाँ पर कितना आएगा, थ्री आएगा। थ्री क्यों आएगा, क्योंकि ये कांस्टेंट वाली वैल्यू कितनी है, थ्री। अब h की जगह पे डालो वन तो वन स्क्वायर, k की जगह पे डालो तो ये हो जाएगा two square minus r square is equals to कितना हो गया, थ्री। तो फोर प्लस वन फाइव।
Minus three is equal to r square, जिससे आर की वैल्यू कितनी आ गई, रूट टू। मतलब कि उस सर्कल का जो रेडियस है वो कितना हो गया, रूट टू। समझ गए ये चीज? तो कुल मिला के सर्कल में दो तरह के प्रश्न हो सकते हैं। पहला जिसमें आपको इक्वेशन दी गई हो और उसका रेडियस निकालना हो, सेंटर का कोऑर्डिनेट निकालना हो, या फिर उसका क्षेत्रफल मतलब कि एरिया निकालना हो। यदि एरिया निकालने बोले तो कौन सा फॉर्मूला यूज करेंगे, पाई आर स्क्वायर. या फिर उसकी परिधि मतलब कि सरकमफेरेंस निकालना हो तो उसके लिए क्या फॉर्मूला यूज करेंगे, टू पाई आर. तो सर्कल का अगर इक्वेशन दिया है तो उससे आर मिलेगा, जिससे ये सारी चीजें मिल सकती हैं, और उसके सेंटर का कोऑर्डिनेट भी निकाल सकते हैं। समझ गए ये चीज? तो एक प्रश्न ये हो सकता है। दूसरा प्रश्न इस तरह का हो सकता है जिसमें आपको कुछ वैल्यू दी गई हो कि सर्कल कहाँ से पास हो रहा है, क्या कोऑर्डिनेट है, और आपको उसकी इक्वेशन निकालनी हो। तो ऐसे दो तरह के प्रश्न हो सकते हैं। ठीक है, चलिए अब ये सर्कल के कुछ सिंपल क्वेश्चन मैं आप लोगों को दे रहा हूं, आप जल्दी से बताइएगा फर्स्ट क्वेश्चन का क्या सही जवाब होगा। ये है क्वेश्चन नंबर वन। पढ़िए एक बार जल्दी से बताइए जो अभी तक मैंने समझाया, क्या आप उससे इसका आंसर कर पाएंगे? मैं एकदम सिंपल और बेसिक क्वेश्चन से पहले स्टार्ट करूंगा और धीरे धीरे हायर लेवल पे जाऊंगा, ठीक है, ताकि आप लोगों को कंफर्टेबल हो, कॉन्फिडेंस भी बढ़े, इजी इजी क्वेश्चन पहले आए, फिर टफ क्वेश्चन के लिए रेडी भी हो जाओ। तो बताओ इसका आंसर क्या होगा। इसमें आपको वैसे तो सिर्फ त्रिज्या निकालने बोला है, मतलब कि रेडियस, लेकिन साथ ही साथ आप सेंटर के कोऑर्डिनेट भी बता सकते हो। तो हम सिंपल इसको पहले वाला जो इक्वेशन था ना, x माइनस एच का whole square y minus k का whole square is equal to r square, इससे कंपेयर करेंगे तो आर स्क्वायर की जगह पे 36 आ जाएगा, तो जिससे आर के दो मान आएंगे, प्लस सिक्स और माइनस सिक्स। और हमें पता है त्रिज्या जो है हमेशा पॉजिटिव होती है, नेगेटिव नहीं, रेडियस नेगेटिव नहीं हो सकता, तो ऑप्शन सी सही होगा। अब यदि सेंटर का कोऑर्डिनेट बोला जाए तो जब हमें इससे इससे कंपेयर करेंगे तो माइनस एच का मान फाइव के बराबर होगा, जिससे कि एच का मान माइनस फाइव आएगा, और इसका मान इसके बराबर होगा, जिससे कि k का मान थ्री आएगा। तो सेंटर का कोऑर्डिनेट हो जाएगा minus five comma three. Simple, समझ गए ये? ठीक है, इसमें प्लस माइनस की गलती कई लोग कर देते हैं, तो आप उसमें थोड़ा सा केयरफुल रहिएगा, कोऑर्डिनेट में आपको दोनों साइन लेने हैं। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। तो अगला भी मैंने काफी सिंपल प्रश्न रखा है, मेरे ख्याल से आप बता सकते हो उसका भी जवाब। आपको लिखा है the equation of circle with centre one comma zero. तो एक सर्कल है, एक वृत्त है, जिसका सेंटर मतलब कि केंद्र के निर्देशांक दिए हुए हैं, कोऑर्डिनेट्स दिए हुए हैं। तो ये दरअसल h और k की वैल्यू है, h की वैल्यू वन, k की वैल्यू जीरो।
और आपको उसका सरकमफेरेंस मतलब कि परिधि दी हुई है, वो कितनी है, टेन पाई। तो सरकमफेरेंस का फॉर्मूला होता है two pi r that is equal to ten pi, pi और पाई कट गया, दो एकम दो, दो पंचे दस, तो आर की वैल्यू आ गई फाइव। तो रेडियस मिल गया, सेंटर का कोऑर्डिनेट जिससे एच और के का मान भी मिल गया जो कि कितना है वन और जीरो, तो एच की वैल्यू वन, वाई के की वैल्यू जीरो। अब क्या होता है सर्कल का इक्वेशन, बड़ा वाला equation, x square plus y square minus two h x minus two k y plus h square plus k square minus r square is equal to zero. याद कर लो इसको फटाफट से, नहीं तो फिर वो दिक्कत जाएगी, ठीक है। तो एक्स स्क्वायर की जगह पे तो वही, वाई स्क्वायर की जगह पे वही, एच की जगह पे आएगा वन, तो जब वन रखेंगे तो माइनस टू एक्स बनेगा, के की जगह पे जीरो आएगा तो ये तो टर्म कट जाएगी, आएगी ही नहीं, और फिर से h की जगह पे वन तो वन का स्क्वायर होता है वन, k की जगह पे जीरो तो जीरो का स्क्वायर होता है जीरो, माइनस आर स्क्वायर तो आर मतलब फाइव, फाइव का स्क्वायर कितना होता है ट्वेंटी फाइव। तो इक्वेशन क्या बनेगी, x square plus y square minus two x minus twenty four is equals to zero. कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा इसका? यस, बिल्कुल सही, ऑप्शन सी सही जवाब होगा। एक बार चेक करना, कुछ लोगों का शायद गलत आया है इसमें, ऑप्शन सी इसका सही जवाब होगा, चेक कर लेना और कमेंट में बताओ क्या ये क्लियर है ये क्वेश्चन, क्या सभी का ऑप्शन सी सही आया है? तो अगला प्रश्न कुछ इस तरह से। अच्छा, अब ये एक और क्वेश्चन कराता हूं, फिर कुछ और पॉइंट्स मैं यहां पर आपको बताऊंगा, ठीक है। चलिए ध्यान दीजिएगा। अब अगले प्रश्न में लिखा है find the equation of circle with centre and radius. तो यहां पर सेंटर के कोऑर्डिनेट, केंद्र के निर्देशांक आपको दिए हुए हैं एच कॉमा के, जिसका मान है minus a comma minus b, और साथ ही साथ में आपको रेडियस दिया हुआ है, मतलब कि त्रिज्या का मान दिया हुआ है वो ये है, और आपको सर्कल का इक्वेशन मतलब कि इस वृत्त का समीकरण ज्ञात करना है, ठीक है। ओके, हाँ, दोनों फॉर्मूले से आप देख लो, दोनों फॉर्मूले से बन सकता है ये, आप देख लेना इसको, ठीक है। ओके, तो आ, सर्कल का इक्वेशन x माइनस एच का whole square plus y minus k का whole square is equal to r square. हमारे पास दो फॉर्मूले हैं, ये भी यूज कर सकते हैं, ये वाला इक्वेशन भी, इसको एक्सपांड किया तो वो भी यूज कर सकते हैं। अब डिपेंड करता है क्वेश्चन के हिसाब से हम कौन सा समीकरण इसमें लगाए। तो इस स्थिति में मेरे ख्याल से ये वाला समीकरण का उपयोग करना ज्यादा बेहतर है। तो यहां पर x माइनस एच की जगह पे क्या आ जाएगा, माइनस ए, तो माइनस माइनस के कारण क्या हो जाएगा, प्लस, तो x प्लस ए का होल स्क्वायर। यहां पर y माइनस के, तो y माइनस के की जगह पे माइनस बी, तो माइनस माइनस ये क्या हो जाएगा, प्लस बी का होल स्क्वायर।
और आर की जगह पे यहाँ क्या आ जाएगा, root over a square minus b square, इसका होल स्क्वायर। तो सर्कल का समीकरण क्या बन जाएगा, x प्लस ए का whole square plus y plus b का whole square is equal to, यहाँ स्क्वायर और रूट कट जाएगा तो a square minus b square. अब ऑप्शन के ऊपर डिपेंड करेगा आपको क्या दिया हुआ है, इसको और भी आगे ज्यादा आप सिंप्लीफाई कर सकते हैं। क्लियर सबको ये चीज? चलिए ये सारी चीजें तो हो गई, कुछ क्वेश्चंस मैंने बता दिए। अब यहां पर मैं ना आपको सर्कल से रिलेटेड और भी कई सारी चीजें समझाऊंगा जो कि क्वेश्चन में अलग-अलग स्थिति में आ सकती है। यहां पर आपको थोड़ा सा नोट करना पड़ेगा सारी कंडीशन, ठीक है। तो पहली कंडीशन नोट करना, पहला पॉइंट नोट करना। यदि मान लिया जाए आपको एक वृत्त दिया हुआ है, मतलब कि एक सर्कल दिया हुआ है, और वो सर्कल जो है वो फर्स्ट क्वाड्रेंट में है, मतलब कि प्रथम चतुर्था चतुर्थांश में है, और वो सर्कल दोनों एक्सेस को टच कर रहा है, मतलब कि दोनों अक्षों को, एक्स एक्सेस को और वाई एक्सेस को टच कर रहा है। तो ऐसी स्थिति में उस सर्कल का समीकरण क्या होगा, उसकी इक्वेशन क्या होगी, ये चीज यहां पर हम देखेंगे अभी इस, ठीक है। तो यदि मान लिया जाए ये वो सर्कल है, है ना, तो सर्कल के सेंटर के कोऑर्डिनेट को किससे दर्शाते हैं, h कॉमा के से दर्शाते हैं, तो मतलब इसका कोऑर्डिनेट h कॉमा के हो गया। सर्कल के रेडियस को किससे शो करते हैं, r से, तो इसका मान r हो गया। समझ गए ये चीज। अब यदि यहां से यहां तक का डिस्टेंस r है और यही डिस्टेंस क्या दर्शाता है, h दर्शाता है, तो h की जो वैल्यू है वो किसके बराबर हो गई, r के बराबर हो गई। समझ में आ रहा है ये चीज। और यहां से यहां तक की जो दूरी है वो किससे पता चलती है, k से, और यही दूरी किसके बराबर है, r के बराबर है। तो ऐसी स्थिति में जब सर्कल x एक्सिस और y एक्सिस दोनों को टच कर रहा है तो उस स्थिति में h और k दोनों का मान किसके बराबर हो जाएगा, r के बराबर हो जाएगा। समझ में आया ये चीज। और सर्कल की जो इक्वेशन है, जो कि नॉर्मली क्या होती थी, ऐसे होती थी ना, x माइनस एच का whole square plus y minus k का whole square is equal to r square. अब इसकी जगह पे क्या हो जाएगा, x माइनस आर का whole square plus y minus r का whole square is equal to r square, ऐसी बन जाएगी। समझ में आया ऐसा क्यों हो रहा है और कब होगा, क्योंकि कई बार इस तरह के प्रश्न आ सकते हैं, ये आपको दिमाग में रखना है। अब अगर मैं इसको एक्सपांड करूंगा तो a square minus two a b plus b square ऐसे ही बनेगा। यहां पर भी क्या हो जाएगा, a square minus two a b plus b square is equal to ये हो गया आर स्क्वायर। यहां से एक आर स्क्वायर एक आर स्क्वायर कटा तो ये बन जाएगा आर स्क्वायर माइ सॉरी आर नहीं, x square plus y square minus two r x minus two r y और क्या बनेगा, बचेगा plus r square is equal to zero. तो आप चाहो तो ये वाली इक्वेशन समझ लो, इसे यूज किया जा सकता है इस स्थिति में जब वृत्त दोनों अक्षों को स्पर्श कर रहा है, मतलब कि टच कर रहा है, या फिर ये वाली इक्वेशन भी यूज किया जा सकता है। समझ गए ये चीज? तो सिंपल क्वेश्चन, जैसे कि मैं एक एग्जांपल के लिए बोलता हूं, एक सर्कल का समीकरण ज्ञात करो, एक सर्कल की इक्वेशन निकालो जिसका रेडियस फाइव यूनिट है और जो कि दोनों अक्षों को टच कर रहा है, दोनों एक्सेस को टच कर रहा है। तो आपको ज्यादा दिमाग नहीं लगाना, आर की जगह पे क्या रख देना है, फाइव, या तो इसमें या तो इसमें, जो भी ऑप्शन। क्लियर ये चीज? चलिए अब आते हैं सेकंड कंडीशन पे। सेकंड कंडीशन ये है, क्या होगा यदि वो सर्कल जो है सिर्फ एक ही एक्सिस को टच कर रहा हो, मतलब कि यदि वो सर्कल ऐसा बन रहा हो, वो सर्कल किसे टच कर रहा है, सिर्फ और सिर्फ एक्स एक्सिस को टच कर रहा है, तो उस स्थिति में क्या चीजें होंगी, क्या बदलाव होगा समीकरणों में देखते हैं। तो h कॉमा के ये हो गया। अब हमें पता है सर्कल का रेडियस को किससे दर्शाया जाता है, r से, तो ये हो गया r। और यहां से यहां तक की जो दूरी है या जो हाइट है उसको किससे दर्शाया जाता है, y कोऑर्डिनेट से, मतलब कि k से। तो ऐसी स्थिति में जब सर्कल x एक्सिस को टच कर रहा हो, स्पर्श कर रहा हो, तो उस समय जो k का मान है वो किसके बराबर हो जाएगा, r के बराबर हो जाएगा। और h का मान कुछ भी हो सकता है, वो हमको नहीं पता। तो हम क्या करेंगे, इस जनरल सॉल्यूशन, जनरल इक्वेशन में h की जगह पे h ही रखेंगे, x माइनस एच का whole square plus y minus r का whole square is equal to क्या हो जाएगा, आर स्क्वायर हो जाएगा। समझ गए ये चीज? बाद में फिर एक्सपांड करके जो भी आप फॉर्मूला उसको यूज करना है, जैसे बनाना है वो बना सकते। अब थर्ड कंडीशन पे आते हैं। थर्ड कंडीशन मतलब वो कंडीशन जब सर्कल जो है वाई एक्सिस को टच कर रहा हो इस तरीके से, तो उस स्थिति में क्या होगा आप लोग समझ ही गए होंगे। यदि वो वाई एक्सिस को टच कर रहा है तो आर का जो मान है वो किसके बराबर हो जाएगा, एच के बराबर हो जाएगा। और इस स्थिति में जो सर्कल की इक्वेशन बनेगी वो आप खुद ही लिख सकते हैं। क्या होगा यहां पर, यहां पर आ जाएगा x माइनस आर का whole square plus y minus k का whole square is equal to r square. समझ गए ये चीज?
ये हो गया तीसरी कंडीशन। देखो ये सारी कंडीशन मैं इसलिए लिखा दे रहा हूं क्योंकि ना कई बार क्वेश्चन में ऐसे आएंगे जो हो सकता है आपको समझ में ना आए, और ऐसे ऐसे शॉर्टकट्स यूज करके आप बना सकते हो जो कंडीशन दी हुई है उसके हिसाब से। ठीक है, अब आते हैं चौथी कंडीशन पे। चौथी कंडीशन ये लिख रहा हूं मैं, देखो ध्यान से समझना। मान लिया जाए ये हो गया हमारा एक्स एक्सिस, एक्स अक्ष, और ये हो गया वाई अक्ष, वाई एक्सिस। और यदि आपका सर्कल ऐसा बन रहा है, आ, इस तरीके से बना दिया जाए, काम करते हैं ऐसे, यदि आपका सर्कल कुछ ऐसा बन रहा है, ठीक है, ऐसा मतलब जिसका सेंटर कहां पर आ रहा है, एक्स एक्सिस पे आ रहा है, और ये सर्कल किसे टच कर रहा है, वाई एक्सिस को टच कर रहा है। तो देखो अगर कोई भी पॉइंट एक्स एक्सिस में आता है तो उस पॉइंट का कोऑर्डिनेट क्या होता है, वाई कोऑर्डिनेट हमेशा क्या होता है, जीरो, तो एच कॉमा जीरो हो गया। और यहां से यहां तक की जो दूरी है वो किसके बराबर होगी, एच के बराबर, और यही दूरी क्या होती है, रेडियस के बराबर होती है। तो एच और आर का मान क्या हो जाएगा यहां पर, बराबर, और के का मान यहां पर क्या हो जाएगा, जीरो। तो सर्कल की इक्वेशन क्या होगी, तो h की जगह पे r डाल दो और k की जगह पे क्या डाल दो, जीरो। तो सर्कल की इक्वेशन बन जाएगी x माइनस are का होल स्क्वायर प्लस k की जगह जीरो डाला तो क्या हो जाएगा, y square is equal to क्या बन जाएगा, आर स्क्वायर. फिर आगे आप इसको सिंप्लीफाई कर लो, जो भी इसकी इक्वेशन बनेगी। ठीक है, अब अगली स्थिति पे जाते हैं, फिफ्थ कंडीशन। क्या चेंजेस कर रहा हूं देखना इस बार। अब मैं सर्कल को कुछ ऐसा बना रहा हूं, उस सर्कल का जो सेंटर है वो कहां पर आ रहा है, वाई एक्सिस में, और वो किसको टच कर रहा है, एक्स एक्सिस। अच्छा यहां पर एक चीज ध्यान देना, अगर एक्स एक्सिस, ये ऐसा सर्कल जो है इसका सेंटर एक्स में आया और किसको टच कर रहा है वो वाई एक्सिस, या फिर ओरिजिन भी बोल सकता है, ओरिजिन मतलब मूल बिंदु, दोनों में उसी तरीके का सॉल्यूशन बनेगा, समझ रहे हो ना। सर्कल वाई एक्सिस को टच कर रहा है बोले या फिर या फिर ओरिजिन को टच कर रहा है बोले, दोनों का मतलब सेम है। यहां पर भी सर्कल का सेंटर कहां पर है, वाई एक्सिस में, वाई एक्सिस में है मतलब जो सेंटर का कोऑर्डिनेट होगा वो क्या हो जाएगा, जीरो कॉमा के होगा। और सर्कल एक्स एक्सिस को टच कर रहा है कहां पर, ओरिजिन में, या फिर एक्स एक्सिस को टच कर रहा है। तो ऐसी स्थिति में k का मान किसके बराबर हो जाएगा, r के बराबर। और सर्कल की इक्वेशन क्या बन जाएगी, तो देखो x माइनस एच का होल स्क्वायर होता है, h का मान जीरो है मतलब x square plus y minus k का होल स्क्वायर होता है, तो यहाँ k का मान r के बराबर है तो y माइनस आर का whole square is equal to क्या हो जाएगा, आर स्क्वायर. समझ में आया? यही वाली इक्वेशन जो यहाँ लिखी हुई है उसको दिमाग में रखे रहना, h k और r के मान बदलते रहेंगे कंडीशन के हिसाब से और आपकी इक्वेशन, आपके समीकरण बदल जाएंगे। क्लियर ये चीज?
तो ये हो गया। और कोई स्थिति और कोई सिचुएशन बच गई क्या, एक बार मैं सोच लेता हूँ। हाँ, एक एक और ले लेते हैं इसमें। यदि सर्कल का सेंटर जो है, मतलब सर्कल का वृत्त का केंद्र बिंदु जो है वो आ जाए ओरिजिन पे, मूल बिंदु पे, तो ये हो गया एक्स एक्सेस और ये हो गया हमारे पास वाई एक्सेस, है ना। और यहां पर जो सर्कल है, मैं बना रहा हूं सर्कल, वो कुछ इस तरीके का बन रहा है, मतलब उसका सेंटर कहां पर आ रहा है, ओरिजिन पे। सेंटर ओरिजिन पे है, मतलब h और k दोनों का मान क्या होगा, जीरो जीरो, और रेडियस का मान कुछ भी है, r है, तो फॉर्मूला क्या बन जाएगा, x square plus y square is equal to r square, ये बन जाएगा। समझ रहे हो ये चीज, क्योंकि h और k का मान यहां पर क्या हो गया, शून्य, तो ये सर्कल का इक्वेशन बन जाएगा। अब देखो सर्कल, ये जो चैप्टर है ना, ये चैप्टर से जैसा मैंने बताया चार से पांच क्वेश्चन आते हैं, तो ये तो डायरेक्ट आने वाले क्वेश्चन बता रहा हूं मैं। कई इसके ऐसे प्रश्न होते हैं जो कि एप्लीकेशन ऑफ इंटीग्रल, मतलब कि समाकलनों के अनुप्रयोग जो एक चैप्टर है, उनके अंदर भी इसके प्रश्न घुमा फिरा के आते हैं, तो वो चीज भी ध्यान देनी पड़ेगी। इसके अलावा एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव, मतलब कि अवकलजों के प्रयोग, उसके अंदर में टेंजेंट और नॉर्मल, तो ये चैप्टर इंपॉर्टेंट तो बहुत ज्यादा है, समझ रहे हो ना, पूरा कंसेप्ट अच्छे समझना है। तो मेरे ख्याल से ये भी क्लियर हो गया होगा। और कोई सा बचा क्या इसमें, एक बार देख लेते हैं, एक बार और कुछ बचा क्या इसमें। मेरे ख्याल से सारे टाइप्स तो इसमें मैंने बता दिए हैं, अब सीधा हमको क्वेश्चन सॉल्व करना पड़ेगा। हाँ चलो फिर आगे बढ़ते हैं क्वेश्चंस के ऊपर। अब आ जाते हैं अगले प्रश्न की तरफ। हाँ तो देखो अगला प्रश्न क्या लिखा हुआ है, find the coordinates of the centre of a circle, its radius. Find the coordinates of the centre of circle and its radius. मतलब कि आपको किसी वृत्त के केंद्र बिंदु के निर्देशांक ज्ञात करने, मतलब h और k का मान निकालना है और उसकी त्रिज्या का मान भी निकालना है, मतलब r की वैल्यू भी निकालनी है। और सर्कल की इक्वेशन क्या दी हुई है देखो, two x square plus two y square minus x is equal to zero. तो इस सर्कल का जो स्टैंडर्ड फॉर्म होता है वो क्या था, मैंने यहां पर लिखा था, दो फॉर्म थे, जो बड़ा वाला था x square plus y square minus two h x minus two k y plus h square plus k square minus r square is equal to zero, ये था स्टैंडर्ड फॉर्म। अब इसे स्टैंडर्ड फॉर्म में बदलने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, यहां वन और वन होना चाहिए, मतलब हमको इस टू को हटाना पड़ेगा। टू को हटाने के लिए पूरी इक्वेशन को किससे डिवाइड करेंगे, टू से डिवाइड कर देंगे। क्लियर ये चीज?
तो सारी इक्वेशन को यदि मैं टू से डिवाइड करूंगा तो ये बन जाएगा एक्स स्क्वायर, ये बन जाएगा वाई स्क्वायर, ये बन जाएगा minus one upon two x और ये हो जाएगा जीरो। अब देखो ये स्टैंडर्ड फॉर्म में आ गया। अब हम इन दोनों को आपस में कंपेयर करेंगे। तो किसे कंपेयर करना है? एक्स के कोफिशिएंट्स को। तो अगर मैं कंपैरिजन करूं, यहां पर x का कोफिशिएंट है माइनस टू एच और यहां पर x का कोफिशिएंट है माइनस वन बाय टू, जिससे h का मान मिल जाएगा वन अपॉन फोर। क्या ये क्लियर हो गया? अब हम y के कोफिशिएंट को कंपेयर करेंगे तो यहाँ y का कोफिशिएंट है माइनस टू के, लेकिन यहाँ तो y वाली टर्म ही नहीं है, तो उसका कोफिशिएंट क्या हो गया? जीरो, जिससे आपको k का मान मिल जाएगा शून्य, जीरो। समझ में आया ये चीज? अब h और k दोनों के मान आपको यहां पर मिल चुके हैं। अब हमें क्या करना है? कांस्टेंट को कंपेयर करना है। कांस्टेंट टर्म तो यहां पर वो भी नहीं है, तो इसका मतलब ये जो पूरा मान है ये किसके बराबर हो जाएगा? शून्य के बराबर। तो h square plus k square minus r square is equal to क्या हो जाएगा? जीरो। तो इस स्थिति में हम यदि k के जगह पे जीरो डालेंगे तो h square minus r square क्या हो जाएगा? जीरो। तो h square का जो मान है वो किसके बराबर हो जाएगा? आर स्क्वायर के। इसका मतलब h और r दोनों का मान क्या होगा? बराबर होगा। तो r का मान मतलब रेडियस कितना आ जाएगा इसका? वन अपॉन फोर आ जाएगा। समझ में आया ये चीज? क्या ये क्लियर है सबको? तो यहां पर सेंटर का कोऑर्डिनेट क्या निकला? One by four comma zero, और रेडियस यहां पर क्या मिला? वन अपॉन फोर मिला। क्या ये क्लियर सबको? अब देखो इस स्थिति में यदि मैं आपको बोलूं ये सर्कल कैसा बनेगा, ये सर्कल कहां बनेगा, तो इस सर्कल का जो सेंटर है वो एक्स एक्सिस में होगा। कैसे पता चला एक्स एक्सिस में है उसका सेंटर? क्योंकि उसका वाई कोऑर्डिनेट क्या है? जीरो, और उसका एक्स कोऑर्डिनेट और रेडियस बराबर है, मतलब वो वाई एक्सिस को क्या करेगा? टच करेगा। तो सर्कल का अगर ग्राफ देखा जाए तो सर्कल का ग्राफ कैसा बनेगा? ऐसा बनेगा। समझ में आया ये चीज? तो आप सेंटर और कोऑर्डिनेट को निकाल के उल्टे तरीके से भी उसको समझ सकते हो। क्या ये क्लियर हो गया? ओके, चलिए आगे बढ़ता हूं अब मैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न सामने आपको दिख रहा है ये, find the equation of circle passing through the point zero comma zero. मतलब आपको एक वृत्त का समीकरण ज्ञात करना है जो कि इस बिंदु से जीरो कॉमा जीरो वाले बिंदु से पास हो रही है, गुजर रहे हैं, और वो इंटरसेप्ट जो बना रहा है एक्सिस पे वो ए और बी का है, कोऑर्डिनेट एक्सिस पे, मतलब कि एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस। तो मान लिया जाए इसको अगर मैं डायग्राम बना के समझना चाहूं तो ये हो गया हमारा एक्स एक्सिस, ये हो गया हमारा वाई एक्सिस। जो सर्कल है वो सेंटर से पास हो रहा है, तो यहाँ पर ये वाला एक पॉइंट हो गया सर्कल का जो कि जीरो कॉमा जीरो है। एक्स एक्सिस को वो कट कर रहा है ए पे, तो उसका कोऑर्डिनेट होगा a comma zero. Y axis को कट कर रहा है वो बी पे, तो उसका कोऑर्डिनेट हो जाएगा जीरो कॉमा बी। मतलब कि आपको सर्कल के तीन पॉइंट्स के कोऑर्डिनेट दिए हुए हैं, ठीक है। अब आपको उस सर्कल की इक्वेशन ज्ञात करनी, इक्वेशन निकालनी। तो देखो यहाँ ध्यान से समझना, स्टैंडर्ड फॉर्म क्या था सर्कल का, x माइनस एच का whole square plus y minus k का whole square is equal to r square, यही था। यहां पर हम एक एक करके ना तीनों वैल्यूज को पुट करेंगे। पहले तो ये वाली वैल्यू ध्यान रखना, ये जो वैल्यू हम रख रहे हैं ये x और y की जगह रखाएगा, h और k की जगह पे मत रखना, क्योंकि ये सर्कल पे सर्कल पे आने वाले बिंदु हैं। देखो अगर कभी भी एक सर्कल की बात करें और बिंदुओं की बात करें तो एक सर्कल और बिंदु तीन तरह से हो सकते हैं। हो सकता है वो बिंदु सर्कल के अंदर हो, हो सकता है वो बिंदु सर्कल के बाहर हो, या तीसरी कंडीशन हो सकता है वो बिंदु सर्कल पे हो, मतलब ऑन द सर्कल हो। समझ रहे हो ये चीज? तो यहां पर इस स्थिति में आपको क्या दिया हुआ है, ये जो तीन बिंदु हैं जीरो जीरो, ए जीरो और जीरो बी, ये तीनों सर्कल पे आने वाले बिंदु हैं, ऑन द सर्कल वाले बिंदु हैं, मतलब x और y की वैल्यू ये है। तो यहाँ x की जगह जीरो, y की जगह जीरो डालोगे तो जीरो माइनस एच मतलब माइनस एच, और स्क्वायरिंग करने पे क्या मिलेगा, एच स्क्वायर। वैसे ये क्या हो जाएगा, प्लस के स्क्वायर, और राइट साइड में ये क्या हो जाएगा, आर स्क्वायर, और इसे हम दे देते हैं इक्वेशन नंबर वन, और जीरो जीरो डालने से मिला है। अब अगली बार क्या करेंगे हम, x की जगह पे जीरो और y की जगह पे b डाल देंगे। तो x की जगह पे जीरो डालेंगे तो एच स्क्वायर ही रहेगा, y की जगह पे b डालेंगे तो क्या हो जाएगा, b माइनस के का whole square is equal to ये क्या हो गया, आर स्क्वायर. समझ में आया? जब हमने जीरो बी डाला। इसको एक काम करते हैं, एक्सपांड कर देते हैं, तो क्या हो जाएगा, x square plus h square, ये क्या हो जाएगा, b square plus k square minus two b k is equal to क्या हो जाएगा, आर स्क्वायर. समझ में आया? अब देखो इक्वेशन नंबर वन से हमको पता है कि h square plus k square का मान क्या है, आर स्क्वायर के बराबर। तो इस h square plus k square की जगह पे हम आर स्क्वायर लिख देते हैं, प्लस ये जो बच गया मतलब कि b square minus two b k is equal to r square. समझ में आया?
अब ये आर स्क्वायर और ये आर स्क्वायर कट जाएगा, तो क्या बचा, b square is minus two b k is equal to zero, जिससे बी स्क्वायर का मान टू बी के के बराबर होगा। अब यदि यहां से एक बी और एक बी कट जाए और ये टू को नीचे भेज दिया जाए तो आपको k का जो मान मिलेगा वो कितना आ जाएगा, बी बाय टू। समझ में आया किस तरीके से मिला? K का मान मिल गया, मतलब आपको सेंटर का y कोऑर्डिनेट मिल गया जिसकी वैल्यू है b बाय टू। अब हमें निकालना है उसका x कोऑर्डिनेट, तो वो निकालने के लिए अब हम इस बिंदु को रखेंगे सर्कल की इक्वेशन में। तो सर्कल की इक्वेशन में यदि मैं उस बिंदु को रखूंगा तो ये क्या हो जाएगा, एक a माइनस एच का whole square plus k square is equal to r square. अब a माइनस एच का होल स्क्वायर क्या होगा, a square plus h square minus two a h plus k square is equal to r square. फिर से वही चीज, h square plus k square की जगह पे हम क्या रख सकते हैं, आर स्क्वायर. तो ये हो जाएगा a square minus two a h plus r square is equal to हो गया आर स्क्वायर. दोनों से आर स्क्वायर कटा। इसको जब आप आगे सॉल्व करेंगे तो आपको h का मान मिल जाएगा जो कि कितना आ जाएगा, a बाई टू। तो मतलब यहाँ पर आपको उस सर्कल के सेंटर के दोनों कोऑर्डिनेट्स, सर्कल के सेंटर के x और y दोनों कोऑर्डिनेट्स मिल गए। अब क्या बचा, r का वैल्यू निकालना। तो r का वैल्यू निकालने के लिए h और k की वैल्यू जो आपने निकाली है उसको इक्वेशन नंबर वन में डाल दो। तो r square is equal to h square था मतलब a square by four plus k square था मतलब कि बी स्क्वायर बाय फोर। तो आर स्क्वायर का जो मान आएगा वो a square plus b square upon four, ये आ गया आर स्क्वायर का मान। समझ गए? अब इन तीनों चीजों को उठा के सर्कल की इक्वेशन में डाल दो, चाहो तो इस इक्वेशन में डालो या फिर वो बड़ी वाली इक्वेशन में, जिसमें भी आप डालना चाहो। तो उससे आपको उस सर्कल की इक्वेशन, उस वृत्त का समीकरण मिल जाएगा। समझ में आया ये चीज? तो एक बार कंफर्म कर दो, क्या ये प्रश्न क्लियर है सभी को? तो फिर मैं आगे बढ़ूं। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं अब कुछ मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन की तरफ। तो देखो इस प्रश्न में क्या लिखा हुआ है, एक बिंदु के निर्देशांक पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स वन कॉमा टू है और एक सर्कल की इक्वेशन, एक वृत्त का समीकरण दिया गया है। आपको ये आपको ये ज्ञात करना है, ये पता लगाना है कि ये जो बिंदु है ये इस वृत्त के अंदर है, बाहर है, या वृत्त पे है, या इनमें से कोई नहीं। ठीक है, मतलब सर्कल के अंदर, बाहर या फिर बाउंड्री पे, इस तरह की चीजें आपको पता करनी है। तो देखो किस तरीके से हम ये पता करेंगे। सबसे पहले तो हम एक काम करते हैं, इस सर्कल का सेंटर निकाल लेते हैं। तो सेंटर निकालने का क्या तरीका होता है, जो x का कोफिशिएंट होता है उसको माइनस टू एच से कंपेयर किया जाता है, तो minus two h is equal to four, जिससे h का जो मान आ जाएगा वो कितना आ जाएगा, माइनस टू। समझ रहे हो ना कैसे वो बड़ी वाली इक्वेशन का कंपैरिजन करके।
और जो y का जो कोफिशिएंट होता है वो क्या होता है, माइनस टू के, तो minus two k is equal to minus two, जिससे k का मान आ जाएगा वन। तो h और k दोनों के मान मिल गए। अब h और k दो के मान मिल गए। अब तीसरी चीज हम निकाल लेते हैं सर्कल का रेडियस r का मान। तो हमको पता है h square plus k square minus r square, ये कांस्टेंट टर्म के बराबर होता है, तो किसके बराबर हो जाएगा, माइनस फोर के। H और k की वैल्यू रख दो, तो h की जगह पे डालोगे माइनस टू, k की जगह पे डालोगे one, minus r square is equal to minus four. तो हो जाएगा चार, चार प्लस एक पाँच, और इधर पे ये चार आएगा तो पाँच चार नौ, तो नाइन इज इक्वल टू क्या हो जाएगा आर स्क्वायर, जिससे आर की वैल्यू आ गई थ्री। तो रेडियस भी आपको मिल गया, सेंटर के कोऑर्डिनेट भी मिल गए। तो मान लिया जाए ये सर्कल है, इसके सेंटर का कोऑर्डिनेट आपको मिल चुका है माइनस टू कॉमा वन, सर्कल का रेडियस मिल चुका है थ्री। अब आपको पता करना है ये पॉइंट सर्कल के अंदर बाहर बाउंड्री पे कहाँ है। तो आप कुछ नहीं करो, आप इस पॉइंट का सर्कल के सेंटर से निकाल लो डिस्टेंस, डिस्टेंस फॉर्मूला लगा के। तो d is equal to क्या होता है, root over x two minus x one का होल स्क्वायर। तो वन माइनस ऑफ माइनस टू मतलब plus two, one plus two three, three का स्क्वायर हो जाएगा, प्लस टू माइनस वन का होल स्क्वायर मतलब क्या हो जाएगा, वन का स्क्वायर हो जाएगा। तो d की वैल्यू जो आएगी वो कितनी आ जाएगी, रूट टेन। अब चेक करो क्या रूट टेन थ्री से बड़ा होता है? हाँ होता है। मतलब कि वो जो पॉइंट है वो उसका सेंटर से जो डिस्टेंस है वो थ्री से ज्यादा है, थ्री से ज्यादा है मतलब वो सर्कल के बाहर है, मतलब कि ऑप्शन ए सही जवाब होगा। क्या ये क्लियर है सभी को? ओके, चलिए क्लियर है तो फिर मैं आगे बढ़ता हूं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न कुछ इस तरह से लिखा हुआ है, यदि किसी वृत्त का समीकरण इस प्रकार से दिया गया है, इक्वेशन ऑफ सर्कल इस तरह से दिया हुआ है, तो इस सर्कल का सेंटर का कोऑर्डिनेट क्या होगा, केंद्रीय बिंदु के निर्देशांक इनमें से कौन से हों। तो यहां पर एक चीज ध्यान दो, सर्कल की इक्वेशन में एक्स स्क्वायर का जो कोफिशिएंट है वो क्या है, फोर ए माइनस थ्री, और वाई स्क्वायर का कोफिशिएंट क्या दिया हुआ है, ए। मैंने आपको पहले भी बताया कोई भी इक्वेशन सर्कल की तभी होगी जब उसके एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर के कोफिशिएंट सेम होंगे। मतलब कि फोर ए माइनस थ्री का जो मान है वो ए के बराबर होना चाहिए, तभी ये सर्कल की इक्वेशन कहलाएगी। तो यदि फोर ए माइनस थ्री का मान ए के बराबर है तो ए का मान क्या होगा, तो उसके लिए इसे इधर भेज दो, माइनस थ्री को इधर भेज दो, तो three a is equal to three, मतलब ए का मान क्या आ जाएगा, वन। समझ गए? अब ये जो ए का मान आया है उसको उठा के इस जगह पे रख दो। जब यहां पर रखोगे ए की जगह पे वन, तो फोर माइनस थ्री मतलब वन, मतलब ये हो जाएगा x square plus y square plus six x minus two y plus two is equal to zero. समझ गए?
अब ये सर्कल अपने स्टैंडर्ड फॉर्म में आ गया। अब इसे कंपेयर करो, ये बड़ा वाला जो फॉर्म था ना, x square plus y square minus two h x minus two k y plus ऐसा सब पूरा कुछ था, इससे कंपेयर करो। तो जब कंपेयर करोगे तो माइनस टू एच का मान किसके बराबर होगा, सिक्स के, जिससे कि एच का मान आएगा माइनस थ्री। उसी तरीके से माइनस टू के का जो मान है वो बराबर होगा माइनस टू के, जिससे के का मान आएगा वन। तो सेंटर का कोऑर्डिनेट आ जाएगा three minus three comma one, मतलब कि कौन सा ऑप्शन सही है, ऑप्शन सी इसका सही जवाब है। क्या ये क्लियर है, एक बार बता दो। चलिए आगे बढ़ते हैं अब हम अगले प्रश्न की तरफ। तो अगला प्रश्न कुछ इस तरीके से लिखा हुआ है, लेट द लाइंस, मतलब कि दो रेखाओं के समीकरण आपको दिए हुए हैं। पहली रेखा का समीकरण फर्स्ट लाइन की इक्वेशन और सेकंड लाइन की इक्वेशन, और ये दोनों लाइन जो है वो डायमीटर है एक सर्कल के, डायमीटर मतलब व्यास है एक वृत्त के, ठीक है। और उस वृत्त का क्षेत्रफल, area of that circle, that is 154 square unit. आपको उसकी इक्वेशन निकालनी है, इनमें से कौन सी है, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से हम इसको डायग्राम से मैं समझाने की कोशिश करता हूं। मान लिया जाए इस वृत्त का समीकरण आपको निकालना है, सर्कल की इक्वेशन निकालनी है। इसमें ये जो फर्स्ट वाली लाइन है वो कुछ ऐसी है जो कि डायमीटर है, सेकेंड वाली लाइन कुछ ऐसी है और दोनों डायमीटर है। जब ये दोनों डायमीटर एक दूसरे को कट करेंगे तो वो जो बिंदु हमें मिलेगा उस बिंदु को, उस पॉइंट को बोला जाएगा सेंटर। तो यदि आपको सर्कल का इक्वेशन निकालना है तो आपको सेंटर का कोऑर्डिनेट पता होना चाहिए, और वो कोऑर्डिनेट कैसे पता चलेगा? वो कोऑर्डिनेट निकालने के लिए हम दोनों इक्वेशन को सॉल्व करेंगे और एक्स और वाई की वैल्यू निकालेंगे, जिससे पता चल जाएगा कोऑर्डिनेट। और सेंटर के कोऑर्डिनेट के साथ साथ एक और चीज आपको चाहिए होती है, वो क्या है? रेडियस। तो रेडियस कहां से पता चलेगा? तो ये आपको एरिया दिया हुआ है, तो सर्कल के एरिया का फॉर्मूला क्या होता है? पाई आर स्क्वायर, उसको 154 के बराबर कर दो, जिससे आपको आर का भी मान मिलेगा। समझ गए ये चीज? तो आप, आपको दो चीजें निकालनी है, एक तो सॉल्व करके यहाँ एक्स और वाई की वैल्यू, वो सेंटर का कोऑर्डिनेट, और दूसरा रेडियस की वैल्यू यहाँ से, और ये दोनों निकालने के बाद आपको पुट कर देना है आंसर में। चलिए सॉल्व कीजिए जल्दी से और बताइए क्या आएगा। सेंटर का कोऑर्डिनेट पहले क्या आएगा, मैं थोड़ा सा इसको छोटा कर देता हूँ, जगह कम पड़ रही है इसलिए, ठीक है। सेंटर का कोऑर्डिनेट जल्दी से निकाल के बताइए क्या आएगा पहले तो।
तो उसके लिए हम इन दोनों इक्वेशंस को सॉल्व करेंगे। फर्स्ट इक्वेशन है two x minus three y is equals to five और सेकेंड इक्वेशन थी हमारे पास three x minus four y is equal to seven. तो एक काम करते हैं, इस वाली इक्वेशन को गुणा कर देते हैं तीन से और इस वाली इक्वेशन को गुणा कर देते हैं दो से, तो ये हो जाएगा six x minus nine y is equal to fifteen, ये हो जाएगा six x minus eight y is equal to fourteen. और जब इन दोनों को घटाएंगे तो ये इस तरह से बनेगा, तो ये दोनों कट जाएगा, यहाँ पर बच जाएगा minus y is equal to one, इससे y का मान आएगा माइनस वन। और यदि मैं इस y का मान यहाँ पर डालूं माइनस वन तो ये प्लस थ्री हो जाएगा, उधर जाएगा तो टू हो जाएगा, तो x का मान हमें मिलेगा वन। समझ गए? Y की जगह पे माइनस वन, नहीं मैंने कुछ गलत किया क्या? हाँ नहीं सही तो है, माइनस वन डालेंगे तो प्लस थ्री हो जाएगा, प्लस थ्री उधर जाएगा तो माइनस थ्री और x की वैल्यू आ जाएगी टू। तो हमें सेंटर के कोऑर्डिनेट मतलब h और k की वैल्यू मिल गई है। तो h और k की वैल्यू है यहाँ पर वन कॉमा माइनस वन। समझ गए ये चीज? अब रेडियस मतलब कि त्रिज्या ज्ञात करनी थी तो उसका फॉर्मूला क्या है, pi r square is equal to fifty. Pi की वैल्यू वन फिफ्टी फोर, पाई की वैल्यू ट्वेंटी टू बाय सेवन गुणा r square is equal to one fifty four. तो r square is equal to one fifty four into seven upon twenty two. ग्यारह से कटेगा, ग्यारह दूनी बाईस, ग्यारह एकम ग्यारह, ग्यारह चौके चौवालीस, दो एकम दो, दो सत्ते चौदह, तो r square is equal to seven square, जिससे आर की वैल्यू आ गई सेवन। समझ गए? रेडियस भी मिल गया, सेंटर का कोऑर्डिनेट भी मिल गया। अब इक्वेशन क्या थी बड़ी वाली, x square plus y square minus h x minus two k y plus h square plus k square minus r square equal to zero, है ना। तो अब इसमें डाल के देख लो, h की जगह पे आ जाएगा वन और k की जगह पे क्या आ जाएगा माइनस वन, मतलब कि एक होना चाहिए माइनस एक्स और दूसरा होना चाहिए प्लस टू वाई। तो वो ऑप्शन बी और ऑप्शन डी में तो सी में तो नहीं दिख रहा है, तो या तो ए सही होगा या तो डी सही होगा, क्योंकि यहाँ पर एच और के का मान यदि डालोगे तो x square plus y square ये हो जाएगा आ, ये हो जाएगा minus two x plus two y और h square plus k square, तो वन का स्क्वायर वन, वन का स्क्वायर वन और माइनस आर स्क्वायर, तो आर स्क्वायर की वैल्यू कितनी हो जाएगी forty nine is equal to zero. तो ये माइनस फोर्टी सेवन उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा प्लस फोर्टी सेवन, मतलब ऑप्शन ए सही जवाब होगा। क्लियर ये चीज एक बार बता दो, ये पूरा समझ में आया क्या सॉल्यूशन? तो अगला प्रश्न कुछ इस तरह से आपको दिया हुआ है। क्या दिया हुआ है?
मूल बिंदु से एक इकाई की दूरी पे प्रत्येक निर्देशांक अक्ष को स्पर्श करने वाले वृत्त का प्रथम चतुर्थांश में समीकरण ज्ञात करना है। तो आपको यहाँ पर क्या निकालना है एक बार पढ़ लो अच्छे से। आपको यहाँ पर इक्वेशन ऑफ सर्कल निकालना है और वो सर्कल फर्स्ट क्वाड्रेंट में है और वो टच कर रहा है each of the coordinate axis at a distance one unit from the origin. मेरे ख्याल से ये बड़ी आसानी से आप लोग बना सकते हो। मैंने इसका शॉर्टकट ट्रिक भी आप लोगों को बताया था, ठीक है। कौन सा ऑप्शन सही होगा जल्दी से देखो, समझो और बताओ। पहले तो जब हम सारी स्थितियों को डायग्राम में, ग्राफ में बनाएंगे तो वो जो सर्कल है वो फर्स्ट क्वाड्रेंट में है, मतलब यहाँ प्रथम चतुर्थांश में टच कर रही है। किसे टच कर रही है? दोनों कोऑर्डिनेट एक्सेस को, मतलब एक्स और वाई दोनों एक्सेस को। तो सर्कल कैसा बनेगा? सर्कल बनेगा कुछ इस तरीके का, ये हमने थोड़ी देर पहले देखा था, है ना। और, और क्या लिखा है? At a distance one unit from the origin. तो सर्कल को जो टच कर रहा है जिस बिंदु पे, उस बिंदु से ओरिजिन का डिस्टेंस कितना है? वन यूनिट। समझ गए ये चीज? तो यदि ये डिस्टेंस वन यूनिट, ये डिस्टेंस वन यूनिट, तो ऑब्वियस सी बात है सेंटर का कोऑर्डिनेट कितना हो जाएगा? वन कॉमा वन, और रेडियस भी कितना होगा? वन। ये हमने देखा था, ठीक है। और ऐसी स्थिति में जो सर्कल की इक्वेशन बनती है वो क्या होता है? X माइनस आर का whole square plus y minus r का whole square is equal to क्या होता है? आर स्क्वायर. अब आर की जगह पे वन डाल दो, x माइनस वन का होल स्क्वायर y माइनस वन का whole square is equal to one का स्क्वायर वन, ये हो जाएगा x square minus two x plus one, ये हो जाएगा plus y square minus two y plus one is equal to zero. तो इक्वेशन बनेगा x square plus y square minus two x minus two y, sorry ये यहाँ पर जीरो नहीं, ये वन है, ये वन और ये वन कट जाएगा, plus one is equal to क्या आ जाएगा? जीरो। चेक करो कौन से ऑप्शन में ये आ रहा है। तो मेरे ख्याल से ऑप्शन ए में आ रहा है, तो ऑप्शन ए इसका सही जवाब होगा। क्लियर ये सबको? ठीक है, चलिए तो अगला प्रश्न कुछ इस तरह से है। क्या लिखा हुआ है आपको? बिंदु वन कॉमा टू पर केंद्रित एवं बिंदु फोर कॉमा सिक्स से जाने वाले वृत्त का क्षेत्रफल है। तो आपको सेंटर का कोऑर्डिनेट दिया, एक मिनट, बिंदु one comma the area of circle centred, हाँ तो आपको सेंटर का कोऑर्डिनेट दिया हुआ है और किस पॉइंट से पास हो रहा है वो पॉइंट का भी कोऑर्डिनेट आपको दिया हुआ है। ये दो चीजें आपको दी गई है और आपको क्या करना है, आपको उस सर्कल का एरिया निकालना है। तो देखो सिंपल है, यदि मान लिया जाए ये एक सर्कल है, है ना, उस सर्कल के सेंटर का कोऑर्डिनेट है वन कॉमा टू, उस सर्कल में आने वाले किसी एक पॉइंट का कोऑर्डिनेट है फोर कॉमा सिक्स, तो दोनों के बीच में डिस्टेंस फॉर्मूला लगा के दोनों का रेडियस निकाल लो। तो रेडियस जो होगा वो क्या हो जाएगा, root over x two minus x one का होल स्क्वायर, मतलब कि फोर माइनस वन का square plus y two minus y one मतलब सिक्स माइनस टू का होल स्क्वायर। तो four minus one three, three का स्क्वायर कितना होता है nine, four minus two six minus two four, four का स्क्वायर कितना होता है सिक्सटीन, तो आ जाएगा रूट पच्चीस, पच्चीस का रूट कितना होता है पाँच, तो रेडियस आ गया पाँच। अब आपको एरिया निकालना है, तो एरिया क्या होता है पाई आर स्क्वायर, तो पाई और आर स्क्वायर मतलब पांच का स्क्वायर कितना हो जाएगा पच्चीस, तो आंसर आएगा option C twenty five. Clear? Okay, बिल्कुल सही। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। तो अगले प्रश्न में क्या लिखा हुआ है, Equation of circle which passes through the point minus three comma six and touches the axis, मतलब कि आपको उस बिंदु, उस सर्कल की इक्वेशन निकालनी है जो इस दिए हुए बिंदु से पास हो रहा है और दोनों एक्सेस को टच कर रहा है। दोनों एक्सेस मतलब एक्स एक्सिस भी और वाई एक्सिस भी, दोनों को टच कर रहा है। तो ऐसी स्थिति में जब सर्कल बनेगा तो उसका इक्वेशन क्या होगा? मैंने ये बताया था h और k दोनों का मान किसके बराबर हो जाता है, r का। तो सर्कल की इक्वेशन ऐसी बन जाएगी, x माइनस are का whole square y minus r का whole square is equal to क्या हो जाएगा, आर स्क्वायर. समझ गए? अब ये सर्कल किस बिंदु से पास हो रहा है ये दिया हुआ है, तो वो बिंदु कौन सा है, थ्री कॉमा सिक्स। ठीक है, तो मान लेते हैं ये आ रहा है पॉइंट थ्री कॉमा सिक्स। तो x और y की जगह पे ये मान रखेंगे, तो x की जगह पे आ जाएगा थ्री माइनस आर का होल स्क्वायर प्लस y की जगह पे आ जाएगा सिक्स माइनस आर का whole square is equal to r square. यहाँ लगा दो a माइनस बी का होल स्क्वायर, तो ये आ जाएगा a square plus b square minus two a b plus a square plus b square minus two a b is equal to r square. समझ गए? अब आर स्क्वायर दोनों में से कट गया, यहाँ पर क्या बच गया r square minus six r minus twelve r मतलब कितना हो जाएगा माइनस एटीन आर, और यहाँ छत्तीस और नौ कितना हो जाएगा पैंतालीस plus forty five is equal to zero. समझ गए? अब मिडिल टर्म को स्प्लिट करो तो आर स्क्वायर माइनस ये कितना हो जाएगा fifteen r minus three r, क्योंकि पंद्रह तिया पैंतालीस होता है। अब इसके बाद इसमें कॉमन निकालेंगे तो आर कॉमन निकलेगा, आर माइनस फिफ्टीन बचेगा, यहाँ पर माइनस थ्री कॉमन निकलेगा, आर माइनस फिफ्टीन बचेगा, इज इक्वल टू हो गया जीरो, जिससे आर के दो मान आएंगे, एक आएगा थ्री और दूसरा मान कितना आएगा फिफ्टीन। तो आर के मान को अगर मान लो मैं थ्री लेता हूं।
और r के इस मान को मैं इस इक्वेशन में रखता हूं तो इक्वेशन क्या बनेगी? देखो x minus three का whole square plus y minus three का whole square is equal to three square, ऐसे ही बनेगा। तो ये हो जाएगा x square minus six x plus nine plus y square minus six y plus nine is equal to nine. ये नाइन नाइन कट गया तो यहाँ इक्वेशन बन गई x square plus y square minus six x minus six y plus nine is equals to. देख लो कौन सा ऑप्शन करेक्ट है। मेरे ख्याल से ये आ रहा है ऑप्शन सी, इसका सही जवाब है सी। अब हम आगे बढ़ते हैं। अब मैं दो प्रश्नों को यहाँ पर लूंगा और ये जो दो प्रश्न है पिछले बार के एग्जाम्स में आए हुए हैं, मतलब 2023 की परीक्षा में पूछे गए प्रश्न हैं जो कि सर्कल से हैं। इसके अलावा इस चैप्टर Conic Section से और भी कई सारे सवाल आए हैं। ये सवाल जो मैं ले रहा हूं ये सर्कल से आए हुए सवाल हैं, ठीक है, ओके। तो चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला प्रश्न जो आपको सामने दिख रहा है, क्या लिखा हुआ है? The radius of the circle passing through the point this this this. मतलब आपको एक वृत्त की त्रिज्या ज्ञात करनी है। मान लिया जाए ये वो वृत्त है जिसकी त्रिज्या का मान आपको निकालना है, रेडियस निकालना है, और इस वृत्त पे आने वाले तीन बिंदुओं के निर्देशांक, कोऑर्डिनेट्स ऑफ थ्री पॉइंट्स आपको गिवन है, वो कहीं पर भी आ सकते हैं। समझ गए ये चीज? और आपको सर्कल का रेडियस ज्ञात करना है, रेडियस निकालना है। तो देखो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले हम स्टैंडर्ड फॉर्म लिख देते हैं सर्कल की इक्वेशन का। X माइनस एच का whole square plus y minus k का whole square is equal to r square. अब यहाँ x और y की जगह पे ये वैल्यू डाल के एक एक इक्वेशन बनाते हैं। तो पहली इक्वेशन क्या बनेगी, वन माइनस एच का होल स्क्वायर, यदि मैं वन टू डाल रहा हूँ, प्लस टू माइनस के का whole square is equal to क्या हो जाएगा, आर स्क्वायर. यदि मैं ये डालूं फाइव और टू तो क्या बनेगा, फाइव माइनस एच का whole square plus two minus k का whole square is equal to क्या बन जाएगा, आर स्क्वायर. यदि मैं ये डालूं तो क्या बन जाएगा, फाइव माइनस एच का whole square plus minus two minus k का whole square is equal to r square. समझ में आया क्या किया हमने, तीनों बिंदुओं के निर्देशांक एक एक करके यहां पर रख दिए। अब इसे इक्वेशन नंबर वन लेते हैं, इसे इक्वेशन नंबर टू लेते हैं और इसे इक्वेशन नंबर थ्री लेते हैं। अब हम इक्वेशन वन और टू को सॉल्व कर सकते हैं, क्योंकि देखो यहां पर भी टू माइनस के का होल स्क्वायर आर स्क्वायर, यहां पर भी टू माइनस के का होल स्क्वायर आर स्क्वायर है। तो ऐसी स्थिति में यदि मैं आर स्क्वायर का ये वाला मान इस जगह पे रख दूं ठीक है, तो क्या हो जाएगा, वन माइनस एच का whole square plus two minus k का होल स्क्वायर किसके बराबर हो जाएगा, इसके बराबर, मतलब फाइव माइनस एच का whole square plus two minus k का होल स्क्वायर, समझ में आया? जिससे ये दोनों कट जाएगा और वन माइनस एच का होल स्क्वायर किसके बराबर होगा, फाइव माइनस एच के होल स्क्वायर के बराबर होगा। दोनों से स्क्वायर भी हट ज-, हाँ यहां तक आ गया ना। इसके बाद ना दोनों से स्क्वायर हटाने की बजाय हम क्या करेंगे, फॉर्मूला लगाएंगे ए माइनस बी का होल स्क्वायर। तो ये क्या हो जाएगा, A square plus B square minus two A B. यहाँ पर क्या होगा, A square plus B square minus two A B, तो माइनस टेन एच, जिससे एच स्क्वायर एच स्क्वायर कटेगा, ये माइनस टेन एच इधर आ जाएगा, प्लस वन उधर जाएगा, तो ten h minus two h is equal to twenty four, जिससे आपको eight h is equal to twenty four मिलेगा और एच का मान आ जाएगा तीन, एच की वैल्यू आ गई थ्री। कैसे मिला समझ में आया ना, इक्वेशन वन और टू को लेके। अब हम क्या करेंगे, इक्वेशन टू और थ्री को लेंगे। तो इक्वेशन टू और थ्री में ये ध्यान से समझना, यहाँ पर देखो क्या दिया हुआ है, यहाँ पर दिया हुआ है फाइव माइनस एच का होल स्क्वायर, यहाँ पर भी क्या है फाइव माइनस एच, ये आर स्क्वायर आर स्क्वायर बराबर कर देते दोनों इक्वेशन को। यदि मैं दोनों इक्वेशंस को बराबर करूंगा तो फाइव माइनस एच का whole square plus two minus k का होल स्क्वायर किसके बराबर आ जाएगा, फाइव माइनस एच का होल स्क्वायर प्लस ये माइनस टू माइनस के का होल स्क्वायर को टू प्लस के का भी होल स्क्वायर लिख सकते हैं। समझ गए ना कैसे लिख सकते हैं, माइनस कॉमन निकाला, स्क्वायरिंग कर दिया तो प्लस हो जाएगा। अब ये दोनों टर्म यहाँ पर कट जाएंगी, यहाँ लगेगा ए माइनस बी का होल स्क्वायर तो A square plus B square minus two A B, यहाँ लगेगा ए प्लस बी का होल स्क्वायर तो A square plus B square plus two A B, जिसके बाद ये फोर ये फोर कटेगा, ये के स्क्वायर ये के स्क्वायर कटेगा, माइनस फोर के इधर जाएगा तो जीरो इज इक्वल टू हो जाएगा एट के, जिससे कि के का मान आएगा जीरो, तो एच का मान थ्री, के का मान जीरो। ये मिल गया आपको सेंटर का कोऑर्डिनेट, मतलब कि थ्री कॉमा जीरो। अब निकालना है रेडियस, तो लगा दो डिस्टेंस फॉर्मूला इन दोनों में। तो distance d is equal to कितना हो जाएगा, root over x two minus x one का whole square, three minus one two, two का स्क्वायर कितना हो जाएगा फोर, प्लस फोर, तो मतलब आंसर आ जाएगा रूट एट। रूट एट मतलब कि टू रूट टू, मतलब कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा, ऑप्शन डी सही जवाब होगा। क्या ये क्लियर है सभी को, एक बार बता दो ऑप्शन डी किस तरह से सही जवाब पर पहुंचे हम। चलिए आगे बढ़ते हैं आखिरी प्रश्न की तरफ आज की क्लास के, और ये प्रश्न भी पिछले साल 2023 में जो आपका एग्जाम हुआ था शिक्षक भर्ती परीक्षा का लेक्चरर का, उसमें पूछा गया था। और इस सवाल में क्या पूछा है, इस सवाल में ये बोला है कि वन कॉमा थ्री जो है, वन कॉमा टू जो है, ये पॉइंट बिंदु इनसाइड द सर्कल है, मतलब सर्कल के अंदर है।
कौन से सर्कल के? इस सर्कल के अंदर है। तो उस स्थिति में c का मान इनमें से कौन सा होगा, ये आपको ज्ञात करना है। तो सबसे पहले तो सर्कल की स्टैंडर्ड इक्वेशन से जब आप इसको कंपेयर करोगे तो h और k का वैल्यू निकाल लोगे। H का वैल्यू टू और k का वैल्यू कितना आ जाएगा? वन। समझ गए ये चीज? अब h और k का वैल्यू मिल गया तो इससे आप उस बिंदु से इस पॉइंट के बीच दूरी निकाल सकते हो, डिस्टेंस निकाल सकते हो। तो d की जो वैल्यू आ जाएगी वो क्या आ जाएगी? Root over x two minus x one का होल स्क्वायर, मतलब जीरो का स्क्वायर जीरो। हाँ, x two minus x one का होल स्क्वायर तो टू माइनस वन का स्क्वायर, तो टू माइनस वन का स्क्वायर क्या होता है? One. Y two minus y one का होल स्क्वायर तो वन माइनस टू का होल स्क्वायर वो भी कितना होता है? वन। तो d की वैल्यू यहाँ पर कितनी आ गई? रूट टू आ गई। क्लियर हुआ ये चीज? ठीक है, किस तरीके से निकला है? सर्कल के सेंटर का कोऑर्डिनेट निकाला, अब सेंटर से उस पॉइंट के बीच का डिस्टेंस निकाल लिया, d निकाल लिया। अब देखो जो c होता है, कांस्टेंट टर्म होता है, वो किसके बराबर होता है? H square plus k square minus r square के बराबर होता है। अब यहां पर आपके पास आर स्क्वायर का मान अगर आपको निकालना है तो आर स्क्वायर का मान किसके बराबर हो जाएगा? H square plus k square minus c के बराबर हो जाएगा। समझ रहे हो ये चीज? और यदि ये जो डिस्टेंस है, अगर मैं स्क्वायर लूं तो डी स्क्वायर की वैल्यू कितनी आ जाएगी? टू। तो डी स्क्वायर का जो मान है वो आर स्क्वायर से छोटा होना चाहिए। यदि d का मान r से छोटा होना चाहिए, मतलब डी स्क्वायर का मान किससे छोटा होना चाहिए? आर स्क्वायर से छोटा होना चाहिए। और आर स्क्वायर का मान ये है, तो ये जो मान है ये किससे, डी स्क्वायर का मान जो है वो इससे छोटा होना चाहिए, मतलब कि ये डी स्क्वायर कुछ इस तरीके से होना चाहिए। समझ गए ये चीज? अब यहां पर यदि मैं h और k का मान रखूं तो h की जगह पे टू आएगा तो टू का स्क्वायर और k की जगह पे वन आएगा, मतलब वन का स्क्वायर माइनस सी, और यहाँ पर d की जगह पे क्या आ जाएगा? रूट टू, ये जगह रूट टू का स्क्वायर, तो ये जगह four, four plus one five, five minus c और ये हो गया टू। ये c को माइनस सी को इधर भेजते, टू को इधर भेजते, तो ये कितना हो जाएगा? थ्री। तो c का मान जो है वो थ्री से क्या होना चाहिए? छोटा होना चाहिए, लेस देन थ्री, जो कि कौन से ऑप्शन में आ रहा है? ऑप्शन ए में आ रहा है। एक बार देख लो ये समझ में आया कि नहीं, क्लियर है कि नहीं, ये लास्ट क्वेश्चन जो अभी हमने डिस्कस किया। तो एक बार अच्छे से देख लो ये क्वेश्चन क्लियर है या आज के क्लास के सारे क्वेश्चंस क्लियर हैं। ओके, सो मेरे ख्याल से uh, आपको शायद क्लियर हो गया होगा कि सर्कल्स में किस तरह के प्रश्न बनते हैं और किस तरीके से हम उसे सॉल्व कर सकते हैं। आपको मेनली अगर देखा जाए तो जो मैंने कुछ कंडीशंस बताई थी, कौन कौन सी कंडीशंस कि सर्कल जब एक्स एक्सिस को टच कर रहा है या वाई एक्सिस को टच कर रहा है या दोनों को टच कर रहा है तो कौन कौन से फॉर्म्स लगेंगे। उसके अलावा और भी कई सारी चीज़ें जो सर्कल के दो फॉर्मूले हैं, सेंटर के कोऑर्डिनेट, वो सारी चीज़ें, ठीक है। ओके, लास्ट क्वेश्चन के लिए ग्राफ बना के।
अच्छा क्वेश्चन नंबर 48 इसी क्वेश्चन को रिपीट करना है। इस क्वेश्चन को चलो एक बार मैं रिपीट कर देता हूँ इस क्वेश्चन को दोबारा से फिर से, जिन लोगों को समझ में नहीं आया उनके लिए मैं दोबारा से पूरा इसको एक्सप्लेन कर रहा हूँ, ठीक है। देखो एक बार डायग्राम भी बना के मैं आपको थोड़ा सा समझाता हूँ। मान लिया जाए ये हमारे पास एक सर्कल है जिसकी इक्वेशन, जिसका समीकरण आपको दिया हुआ है, है ना। और इस सर्कल का अगर सेंटर का कोऑर्डिनेट निकालना है तो आप डायरेक्टली निकाल सकते हो माइनस टू एच एक्स से जब इसको कंपेयर करोगे तो minus two h is equal to कितना हो गया, माइनस फोर, तो एच की वैल्यू कितनी हो गई टू। तो इस सर्कल का सेंटर का एक्स कोऑर्डिनेट होगा टू। उसी तरीके से अगर वाई कोऑर्डिनेट को कंपेयर करना है, कंपेयर वाई वाई कोऑर्डिनेट निकालना है सेंटर का, तो इसको माइनस टू को किससे कंपेयर करेंगे, माइनस टू के से, तो जिससे k की वैल्यू कितनी आ जाएगी वन। तो यहाँ आपको सर्कल के सेंटर का कोऑर्डिनेट मिल गया टू कॉमा वन। समझ गए ये चीज। अब आपको ये पता करना है कि वन कॉमा टू वाला पॉइंट इस सर्कल के नहीं, आपको ये बोल रहा है ये वन कॉमा टू वाला पॉइंट इस सर्कल के अंदर है, तो उस स्थिति में c का मान क्या होगा। तो मान लिया जाए ये वन कॉमा टू वाला पॉइंट यहां पर है जो कि सर्कल के अंदर है, तो हम इन दोनों के बीच की दूरी निकाल लेते हैं, d की वैल्यू निकाल लेते हैं। कैसे निकालेंगे, डिस्टेंस फॉर्मूला से। तो वो क्या निकलेगा, under root x two minus x one का whole square y two minus y one का होल स्क्वायर, मतलब कि रूट टू आ जाएगा। क्लियर हो गया ये चीज। अब ये जो यहां से यहां तक का जो डिस्टेंस है वो क्या है, रेडियस आर। तो जो कंडीशन होगी कि ये बिंदु इस सर्कल के अंदर आए, वो कंडीशन ये होगी कि d का जो मान है वो r से क्या होना चाहिए, छोटा। मतलब कि d स्क्वायर का मान जो है वो r स्क्वायर से क्या होना चाहिए, छोटा। अब स्क्वायर क्यों ले रहे हैं, क्योंकि देखो ये जो सर्कल का स्टैंडर्ड फॉर्म होता था x square plus y square minus two h x minus two k y, इसके बाद क्या आता था h square plus k square minus r square is equal to. तो जो c का मान जो होगा उसमें आर स्क्वायर वाली टर्म आ रही है, इसलिए मैं ले रहा हूं। तो जो c का मान होगा वो किसके बराबर होगा, h square plus k square minus r square के बराबर, जिसमें h और k का मान आपको पता है, h और k का मान क्या है टू और वन। तो c का मान जो हो जाएगा वो four plus one minus r square, मतलब c is equal to कितना हो जाएगा फाइव माइनस आर स्क्वायर, मतलब आर स्क्वायर का मान कितना आ जाएगा फाइव माइनस सी। समझ गए। और जब हम इस आर स्क्वायर का मान यहां पर रखेंगे और जो निकाला हुआ d का मान यहां पर रखेंगे तो रूट टू का स्क्वायर छोटा होना चाहिए आर स्क्वायर के मान से। आर स्क्वायर का मान कितना आया था फाइव माइनस सी, तो रूट टू का स्क्वायर हो जाएगा टू, यहां पर आ गया फाइव माइनस सी, जिससे c का जो मान है वो कितना आ जाएगा लेस देन थ्री। समझ गए ये।